आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। मुख्यमंत्री कमलनाथ कल झाबुआ के उत्कृष्ट विद्यालय से स्कूल चलें हम अभियान की शुरूआत करेंगे। इस अभियान के तहत प्रदेश के सभी सरकारी स्कूलों में प्रवेश उत्सव मनाया जाएगा। इस दौरान स्कूलों में शाला प्रबंधन समिति की बैठक और विशेष बाल सभाओं का आयोजन किया जाएगा। सभी बच्चों का उम्र के अनुसार कक्षा में नामांकन किया जाएगा। अभियान को सफल बनाने के लिए जनप्रतिनिधियों, मिल बांचे और प्रणाम पाठशाला के स्वयंसेवक, स्थानीय नागरिकों, पालकों, शिक्षाविदों, गैर सरकारी संगठनों तथा सभी शासकीय विभागों से अपील की गई है। स्कूलों में पहले दिन बच्चों का तिलक लगाकर स्वागत किया जाएगा और उन्हें पाठ्य पुस्तकें दी जाएंगी। खंडवा से हमारे संवाददाता ने बताया है कि जिले में भी स्कूल चले हम अभियान को सफल बनाने के लिए तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। कटनी, उमरिया, आगरमालवा, शाजापुर, नरसिंहपुर, भिंड, मुरैना, ग्वालियर, अनूपपुर, झाबुआ, बड़वानी, सागर, अशोकनगर, रायसेन, गुना सहित प्रदेश के विभिन्न जिलों से स्कूल चले अभियान को लेकर समाचार मिले हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत भाजपा के अन्य नेताओं ने आज भारतीय जनसंघ के संस्थापक डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी की पुण्यतिथि पर उन्हें श्रद्धांजलि दी। श्री मोदी ने ट्वीट संदेश में लिखा कि एक मजबूत और एकजुट भारत के लिए डॉक्टर मुखर्जी का योगदान हमें लगातार प्रेरित करता रहेगा। केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भी डॉक्टर मुखर्जी को श्रद्धांजलि अर्पित की। प्रदेश में भी श्यामा प्रसाद मुखर्जी की पुण्यतिथि पर पार्टी उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित कर रही है। प्रदेश भाजपा मुख्यालय पर केंद्रीय मंत्री थावरचंद गहलोत, प्रहलाद पटेल, पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और प्रदेश भाजपा अध्यक्ष राकेश सिंह सहित बड़ी संख्या में कार्यकर्ताओं ने डॉक्टर मुखर्जी की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें याद किया। नीमच जिला जेल से सजा काट रहे चार कैदी आज सुबह जेल की दीवार फांदकर फरार हो गए। जेलर आर सी बसूनिया के अनुसार जेल की दीवार के पास लगे पेड़ और बेल की मदद से कैदी जेल की दीवार पर चढ़ गए और बाहर छलांग लगा दी। ये चारों अलग अलग अपराधों में सजा काट रहे थे। कैदियों को पकड़ने के लिए जिले के साथ ही आसपास के क्षेत्रों की नाकाबंदी कर दी गई है। राज्य कारागार महानिदेशक संजय चौधरी ने इन कैदियों की गिरफ्तारी के लिए पचास पचास हजार रुपए के इनाम की घोषणा की है। प्रारंभिक जांच में चार जेल प्रहरियों को निलंबित कर दिया गया है। केंद्र सरकार की प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के लिए आवेदन पत्र आगरमालवा जिले की पंचायतों में जमा होना शुरू हो गए हैं। योजना में लाभ लेने के लिए किसान आवेदन पत्र के साथ जमीन की ऋण पुस्तिका, समग्र आईडी, बैंक खातों की पासबुक, आधार कार्ड की प्रतिलिपि पंचायत भवन में जमा करा रहे हैं। योजना के तहत किसानों को छह हजार रुपए वार्षिक सम्मान निधि मिलेगी।
मुरैना कलेक्टर प्रियंका दास ने कहा है कि किशोरों की सुरक्षा और संरक्षण में शासन ने लैंगिक अपराध और किशोर न्याय अधिनियम में कड़े कानून बनाये हैं, लेकिन इसकी जानकारी होना जरूरी है। श्रीमती दास ने कल मुरैना में पॉक्सो एक्ट पर आयोजित एक कार्यशाला को संबोधित करते हुए ये बात कही। खंडवा में भी कल पॉक्सो एक्ट को लेकर एक दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें लैंगिक अपराधों के बारे में बताये गये कानून को लेकर विस्तार से जानकारी दी गई। आईसीसी क्रिकेट विश्वकप में आज पाकिस्तान का मुकाबला दक्षिण अफ्रीका से होगा। ये मैच लंदन में लॉर्ड्स में भारतीय समय के अनुसार दोपहर तीन बजे से खेला जाएगा। आकाशवाणी से इस मैच का सीधा प्रसारण किया जाएगा। इसे ढाई बजे से सुना जा सकेगा। अब बात मौसम की। प्रदेश के पूर्वी हिस्से में दक्षिण पश्चिम मानसून ने दस्तक दे दी है। मौसम केंद्र के अनुसार अगले अड़तालीस घंटों में मानसून प्रदेश के अन्य हिस्सों में पहुँचने के आसार हैं। पिछले 24 घंटों के दौरान इंदौर संभाग में अनेक स्थानों पर, शहडोल जबलपुर संभाग में कुछ स्थानों पर और रीवा, भोपाल, सागर, उज्जैन और होशंगाबाद संभाग में कहीं कहीं वर्षा हुई। मौसम विभाग ने उमरिया, अनूपपुर, शहडोल, डिंडौरी, जबलपुर, मंडला, बालाघाट, नरसिंहपुर, सिवनी, कटनी, छिंदवाड़ा, इंदौर, धार, खंडवा, खरगोन, अलीराजपुर, झाबुआ, बड़वानी और बुरहानपुर जिलों में अनेक स्थानों पर गरज चमक के साथ बौछारें पड़ने की संभावना जताई है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। आगरमालवा जिला मुख्यालय स्थित कोतवाली पुलिस थाने में कल परिवार परामर्श केंद्र का शुभारंभ हुआ। उमरिया जिले में स्वास्थ्य विभाग चमकी बुखार से बचाव के लिए ग्रामीण क्षेत्रों में जागरूकता अभियान चलाएगा। शाजापुर जिले में किए जा रहे नवाचार सरकार आपके द्वार अभियान के तहत कलेक्टर डॉ वीरेन्द्र सिंह ने कल ग्राम पंचायत बरवाल में रात्रि चौपाल लगाकर ग्रामीणों की समस्याएँ सुनी और दाऊदी बोहरा समाज के तिरपनवें धर्मगुरू कल बुरहानपुर पहुंचेंगे। वे दरगाह हकीमी उर्स कार्यक्रम में शामिल होंगे। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचारों का ये बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।